भाई वनिंदु हसरंगा और एडम ज़ैम्पा ये वो दो लेग स्पिन गेंदबाज हैं जो आपको ऑस्ट्रेलिया श्रीलंका टीम के बीच खेली जा रही टी ट्वेंटी श्रृंखला में ना सिर्फ ग्रैंड लीग बल्कि स्मॉल लीग में जितवा सकते हैं। वो भाई कैसे क्यों, यही तो आज मैं आपको समझाऊंगा। अब दोस्तों आप लोग जानते हैं आपकी सबसे बड़ी गलती क्या है। दोस्तों आपकी सबसे बड़ी गलती यह है कि आप लोग अपने फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन में वनिंदु हसरंगा को कप्तान तो फिंच को वाइस कप्तान कंसिडर करते हैं, लेकिन दोस्तों ये दोनों खिलाड़ी एक साथ एक टीम कॉम्बिनेशन में परफॉर्मेंस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको याद रखना पड़ेगा जो फिंच इंटरनेशनल टी ट्वेंटी सर्किट में लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने काफी बेकार परफॉर्मेंस करता है, क्योंकि दोस्तों इंटरनेशनल टी ट्वेंटी सर्किट में फिंच ने लेग स्पिन गेंदबाजों की एक सौ दस गेंदों का सामना किया, रन ये एक सौ उन्नीस बना पाए और सबसे बड़ी बात यह है कि लेग स्पिन गेंदबाजों ने ग्यारह बारी फिंच को आउट किया। अगर दोस्तों आपने ध्यान दिया उस श्रृंखला के पहले दोनों टी ट्वेंटी मैच में वनिंदु हसरंगा ने फिंच को आउट किया। यानी दोस्तों अब आपको डिसाइड करना है आप लोग चाहते हैं क्या है। अगर आप लोग चाहते हैं भाई कप्तान फिंच जो रन स्कोर करे तो वनिंदु हसरंगा को विकेट नहीं मिलना चाहिए। अगर आप लोग चाहते हैं वनिंदु हसरंगा विकेट चटकाए तो हसरंगा का इसी टारगेट एरोन फिंच होगा। यानी दोस्तों आप लोगों को अपने फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन में एक साथ इन दोनों खिलाड़ियों को शामिल करने से बचना होगा। इसके बाद दोस्तों आपकी गलती नंबर दो अगर मैं बताऊं तो आप लोग गलती ये करते हैं कि आप ग्लेन मैक्सवेल को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करते हैं, उसे कप्तान वाइस कप्तान कंसिडर करेंगे, लेकिन साथ में वनिंदु हसरंगा को भी कप्तान वाइस कप्तान कंसिडर करते हैं। लेकिन दोस्तों ग्लेन मैक्सवेल भी इंटरनेशनल टी ट्वेंटी सर्किट में लेग स्पिन गेंदबाजों के इक्यावन गेंदों में पांच बार ही आउट हुआ। यानी दोस्तों अब आप लोगों को फिर से डिसाइड करना है कि आप लोग क्या चाहते हैं, वनिंदु हसरंगा मैक्सवेल को आउट करे या मैक्सवेल रन बनाए। अब दोस्तों दोनों ही खिलाड़ियों में से कोई एक खिलाड़ी परफॉर्मेंस कर पाएगा। और दोस्तों अगर आप इन बातों को ध्यान में रखते हुए श्रृंखला के तीसरे टी ट्वेंटी मैच अपना टीम कॉम्बिनेशन बनाएंगे तो आप लोग ना सिर्फ ग्रैंड लीग बल्कि स्मॉल लीग में शानदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं। अब दोस्तों हम थोड़ा सा रियलिटी चेक भी करेंगे कि भाई क्या वाकई में ऐसी चीजें आपको देखने को मिल सकती हैं, क्या वाकई में वनिंदु हसरंगा फिंच को परेशान करेगा। अब दोस्तों देखो मेरे पास आपका फिंच है, मेरे पास आपका वनिंदु हसरंगा है। वनिंदु हसरंगा ने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में फिंच को कितनी बार आउट किया, तीन बार आउट किया, कितनी बॉल में, पंद्रह में। अब दोस्तों आपको समझ आ रहा है ना कि वनिंदु हसरंगा अक्सर फिंच को आउट करता है। अब दोस्तों कोई सी तो ऐसी कंडीशन होगी जब फिंच परफॉर्मेंस कर सकता है। देखो वनिंदु हसरंगा पहले चार ओवर में गेंदबाजी नहीं करेगा, यानी पहले चार ओवर में फिंच कितनी गेंदों का सामना करता है इस पे डिपेंड करता है कि फिंच कितने रन बना पाएगा। अब दोस्तों पहले चार ओवर में गेंदबाजी कौन करेगा, चमीरा गेंदबाजी करेगा, फर्नांडो करेगा, तुसारा करेगा, तिक्साना कर ले। दोस्तों इन सबके सामने फिंच ठीक ठाक बल्लेबाजी कर सकता है। इसके बाद दोस्तों अगर आप लोग चाहते हैं फिंच अच्छी बल्लेबाजी करे तो जब गेंदबाजी करने आएगा आपका वनिंदु हसरंगा तो क्या करना है, फिंच को सिंगल ले लेना है, स्ट्राइक को रोटेट करना है। जो दूसरा बल्लेबाज स्ट्राइक पे जाएगा उसे दोस्तों वनिंदु हसरंगा को ज्यादा से ज्यादा बल्लेबाजी करना पड़ेगा। इस तरह फिंच को वनिंदु हसरंगा की कम गेंदे खेलने को मिलेगा, जितना कम गेंदे खेलने को मिलेगा वनिंदु हसरंगा की फिंच के परफॉर्मेंस करने का चांस रहेगा। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए आप लोग अपना फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाइए। साथ ही साथ दोस्तों ग्लेन मैक्सवेल का भी थोड़ा सा रियलिटी चेक जरूर करेंगे। अब दोस्तों मैक्सवेल की बात करें, मैक्सवेल के सामने वनिंदु हसरंगा गेंदबाजी कर रहा है। वनिंदु हसरंगा के सामने मैक्सवेल ने 18 बॉल में 23 रन तो बनाए, लेकिन 18 गेंदों में मैक्सवेल दो बार ही आउट हो गया। यानी दोस्तों वनिंदु हसरंगा भी मैक्सवेल को अक्सर आउट कर देता है। अब दोस्तों टॉस के बाद आपको देखना पड़ेगा जो श्रीलंका के कप्तान है वो वनिंदु हसरंगा को कब कैसे गेंदबाजी कराएंगे, क्योंकि दोस्तों अगर वनिंदु हसरंगा फिंच के सामने गेंदबाजी कर ले और अपने गेंदबाजी कोटे की पूरी चार ओवर गेंदबाजी कर ले और जब मैक्सवेल बल्लेबाजी पाए तो वनिंदु हसरंगा के पास गेंदबाजी करने के ओवर ना बचे तो मैक्सवेल के परफॉर्मेंस करने के जो चांस है वो काफी ज्यादा होंगे। और दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको समझ आ गया कैसे क्यों आप तीसरे टी ट्वेंटी मैच में श्रृंखला के अपना एक बेहतर फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना ना सिर्फ ग्रैंड लीग बल्कि स्मॉल लीग में शानदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं। दोस्तों ये तो अभी शुरुआत है, आपको और ढेर सारी इंफॉर्मेशन आज मैं आपको वीडियो में शेयर करना चाहूंगा, लेकिन साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा अगर भाई आप लोगों ने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि टॉस से पहले टॉस के बाद मेरे पास कोई भी अपडेट होगा अपने फाइनल टीम कॉम्बिनेशन के साथ आपको telegram channel में शेयर कर दूंगा। अब दोस्तों देखिए जो ये ऑस्ट्रेलिया टीम का प्रोफाइल है, मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं कि भाई मैं ऑस्ट्रेलिया टीम के पांच खिलाड़ियों को जरूर अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करूंगा, जिनमें दोस्तों मैं बैन को लूंगा जो टीम के ओपनिंग बल्लेबाज है, तीन पे इंग्लिश बल्लेबाजी करा इसे अपनी फैंटेसी टीम में लूंगा, फिर स्टोनिस को लूंगा, गेंदबाजी में एडम ज़ैम्पा और जोश हेजलवुड को अपनी फैंटेसी टीम में लूंगा। यानी दोस्तों कंडीशन कोई भी हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया टीम पहले बैटिंग करे चाहे ऑस्ट्रेलिया टीम पहले गेंदबाजी करे, मैं इन पांचों खिलाड़ियों को अपनी फैंटेसी टीम में लूंगा। क्यों लूंगा वीडियो में आगे चल के आपको समझा दूंगा। साथ ही साथ दोस्तों एक बात का ध्यान रखें, जो ऑस्ट्रेलिया टीम है श्रृंखला के तीसरे टी ट्वेंटी मैच में स्टीवन स्मिथ के रिप्लेसमेंट पे मोइस एनरिकेज या एस्टन एगार को खिला सकता है। अगर दोस्तों तीसरे श्रृंखला के टी ट्वेंटी मैच में ऑस्ट्रेलिया टीम ने एस्टन एगार को खिलाया तो फिर मैं स्टोनिस को अपनी फैंटेसी टीम से बाहर कर दूंगा, क्योंकि उस कंडीशन में Pat Cummins, Kane Richardson, Adam Zampa, Hazlewood ये टीम के चार गेंदबाज हैं और एस्टन एगार टीम के पांचवें गेंदबाज हो जाएंगे। इसका मतलब ये होगा कि स्टोनिस को गेंदबाजी नहीं मिलेगा। साथ ही साथ स्टोनिस नंबर पांच पे बल्लेबाजी करता है जो टी ट्वेंटी फॉर्मेट के अकॉर्डिंग काफी नीचे होगा। यानी दोस्तों टॉस के बाद हमें ध्यान रखना ही पड़ेगा क्या ऑस्ट्रेलिया टीम प्रॉपर पांच गेंदबाजों के साथ खेला, अगर खेला तो हम स्टोनिस को अपनी फैंटेसी टीम से बाहर कर देंगे। अब दोस्तों देखिए फिंच की मैं बात करूं तो फिंच का मैंने आपको समझा दिया भाई पहले चार ओवर में कितनी अच्छी बल्लेबाजी करता है उस पर डिपेंड करता है कितना ये रन बनाएगा। आप पहले दो टी ट्वेंटी मैच में इसकी परफॉर्मेंस देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों बैन की बात करूं, बैन से दोस्तों मुझे उम्मीद है कि एक बार फिर ये अच्छा स्टार्ट करेगा और उम्मीद करता हूं अच्छे स्टार्ट को बड़ी पारी में कन्वर्ट कर दे। हालांकि दोस्तों आप लोग पाएंगे कि ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने इसको थोड़ी सी दिक्कत है, लेकिन दोस्तों अभी इंटरनेशनल सर्किट में नया नया है, लेकिन अगर मैं बिग बैश लीग की बात करूं तो बिग बैश लीग के अंदर बैन ने काफी अच्छी बल्लेबाजी की है, तो इसको लेकर मैं कोई ज्यादा चिंतित नहीं हूं। यानी दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि बैन को अगर बल्लेबाजी को मिलेगा और मिलेगा ही दोस्तों ओपन करता है तो ये एक बार फिर ऑस्ट्रेलिया टीम के लिए शानदार परफॉर्मेंस कर सकता है, इसलिए मैं इसे अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करूंगा। रही दोस्तों रियलिटी चेक की बात, तो आप रियलिटी चेक कर सकते हैं, फिंच है और ये श्रीलंका टीम के गेंदबाज।
आपका बैन है श्रीलंका टीम के गेंदबाज है, किस तरह दोस्तों इन लोगों ने परफॉर्मेंस किया श्रीलंका टीम के गेंदबाजों के सामने, ये आपको समझ आएगा। अगर दोस्तों बैन की बात करें वनिंदु हसरंगा की, ग्यारह बॉल में अट्ठारह कर दिया, यानी ठीक ठाक बल्लेबाजी की। तिक्साना जो टीम के स्पिन गेंदबाज है ग्यारह में चौदह किया, यानी दोस्तों ठीक ठाक बल्लेबाजी ये कर सकते हैं, इनमें इतना पोटेंशियल है। रही बात चमीरा की, तो चमीरा के सामने भी अच्छी बल्लेबाजी बैन ने की है। इसके बाद दोस्तों आपके इंग्लिश आएंगे और मैं इंग्लिश को एक बार फिर अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करूंगा, क्योंकि दोस्तों मैंने बिग बैश लीग में देखा था काफी काबिल तारीफ ये बल्लेबाज है और इसके पास काफी टैलेंट है और अपने टैलेंट के चलते ही दूसरे श्रृंखला के टी ट्वेंटी मैच में अड़तालीस रन बनाए थे। आपका जो मैक्सवेल है इसको दोस्तों काफी दिक्कत है, एक तो आपका लेग स्पिन हो गया, साथ ही साथ आपको टॉस के बाद देखना क्या श्रीलंका टीम ने ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज को खिलाया, क्या श्रीलंका टीम ने किसी लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाज को खिलाया। अगर श्रीलंका टीम ने ऐसे गेंदबाजों को खिलाया तो मैक्सवेल के परफॉर्मेंस करने के चांस थोड़े से कम हो जाते हैं। रही बात दोस्तों रियलिटी चेक की, मैं आपको करा देता हूं। मेरे पास इंग्लिश है, इंग्लिश ने दोस्तों किस तरह श्रीलंका टीम के गेंदबाजों के सामने बल्लेबाजी की ये आप लोग देख सकते हैं। और एक बार फिर मैं यही उम्मीद करूंगा कि इंग्लिश अच्छी परफॉर्मेंस करे। वनिंदु हसरंगा की तेरह बॉल में इस इंग्लिश नाम के बल्लेबाज ने तेईस रन स्कोर किए, हालांकि वनिंदु हसरंगा ने इसको एक बार आउट जरूर किया। इसके बाद दोस्तों आपके मैक्सवेल है, मैक्सवेल की बात करें वही दिक्कत आएगा भाई वनिंदु हसरंगा को लेके कि वनिंदु हसरंगा मैक्सवेल को परेशान कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आगे चल के स्टीवन स्मिथ ये मैच को मिस कर देगा, तो मैं आपको स्मिथ के बारे में ज्यादा नहीं समझाऊंगा, लेकिन दोस्तों फिर आपको मिल जाएंगे स्टोनिस, और स्टोनिस भी लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने परेशान रहते हैं। अब दोस्तों आपने देखा ऑस्ट्रेलिया टीम के कौन कौन से बल्लेबाज लेग स्पिन गेंदबाजों से परेशान है। एक तो आपका हो गया फिंच, फिर आपका मैक्सवेल और तीसरा आपका स्टोनिस। यानी दोस्तों इसी टी ट्वेंटी मैच में अगर आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में वनिंदु हसरंगा को कप्तान बनाएंगे और आप लोग चाहते हैं कि वनिंदु हसरंगा विकेट चटकाए, तो फिर दोस्तों आपको ऐसे बल्लेबाजों को अपनी फैंटेसी टीम से दूर रखना पड़ेगा जो लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने कमजोर हैं, तभी आपका फैंटेसी टीम कामयाब हो पाएगा। अगर दोस्तों आप इन बल्लेबाजों को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करते हैं तो वनिंदु हसरंगा को अपनी फैंटेसी टीम से दूर रखिएगा। रही बात दोस्तों रियलिटी चेक का, तो स्टोनिस का रियलिटी चेक हम लोग करेंगे। चमीरा की ग्यारह बॉल में बीस किया, एक बार आउट हुआ। फर्नांडो की दो बॉल में एक बार ही आउट हो गया। वनिंदु हसरंगा दोस्तों ज्यादा गेंदबाजी नहीं कर पाया, क्योंकि जिस नंबर पर स्टोनिस बल्लेबाजी करता है और जब तक इसकी बल्लेबाजी आती है वनिंदु हसरंगा अपना कोटा कंप्लीट कर लेता है। तिक्साना की आठ बॉल में पांच रन स्कोर किया। रही बात दोस्तों स्टीवन स्मिथ ये टी ट्वेंटी मैच खेलेगा नहीं, तो स्टीवन स्मिथ के बारे में ज्यादा डिटेल में आपको शेयर नहीं करूंगा। अब दोस्तों हम आ जाते हैं श्रीलंका टीम के प्रोफाइल के ऊपर। जब मैं श्रीलंका टीम की बात करता हूं तो श्रीलंका टीम से तीन खिलाड़ी मेरी टीम में फिक्स हो चुके हैं, जिनमें दोस्तों वनिंदु हसरंगा है, चमीरा है और साथ में दोस्तों मैं निशंका को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करूंगा। अब दोस्तों सवाल आएगा भाई चौथा कौन सा खिलाड़ी टीम में शामिल करना है। शायद दोस्तों हो सकता है कि आप लोग दिनेश चांडीमल को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करेंगे, लेकिन दोस्तों मैं करुणा रत्ने को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करूंगा, जिनसे दोस्तों उम्मीद की जा सकती है कि अपने गेंदबाजी कोटे की पूरी चार ओवर गेंदबाजी करे।
अगर दोस्तों करुणा रत्ने ने गेंदबाजी कोटे की पूरी चार ओवर गेंदबाजी की और गेंदबाजी कर एक भी विकेट चटकाया, इनको सीधे 25 फैंटेसी पॉइंट का फायदा हो जाएगा। अगर दोस्तों आप चंडीमल के 44 रन को दो से डिवाइड करें तो दोस्तों औसतन एक टी ट्वेंटी मैच में उन्होंने आपको 22 पॉइंट दिया। अगर दोस्तों आप दो विकेट को 25 से मल्टीप्लाई करें तो यानी कि दोस्तों आपको समझ आता है कि फैंटेसी पॉइंट ज्यादा आपको करुणा रत्ने ने दिया और करुणा रत्ने से आप ज्यादा उम्मीदें रख सकते हैं कंपेरिजन में दिनेश चांडीमल के। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं क्यों एडम ज़ैम्पा दोस्तों परफॉर्मेंस कर सकता है, क्योंकि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में दो नाम लिया, एक तो वनिंदु हसरंगा था, दूसरा आपका एडम ज़ैम्पा था। अगर दोस्तों मैं यहां से बात करता हूं निशंका की और आपका गुणतिलका की, दोस्तों देखिए निशंका लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने धीमी बल्लेबाजी करता है, ये चीज आपको ये डाटा देखने से समझ आ रही है। साथ ही साथ दोस्तों निशंका जो है ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने परेशान रहता है और मैंने आपको समझा दिया भाई टॉस का वेट कर लो, टॉस के बाद अगर ऑस्ट्रेलिया टीम ने एस्टन एगार को खिलाया तो एस्टन एगार पावर प्ले में तो गेंदबाजी नहीं करेगा, लेकिन पावर प्ले के बाद जरूर गेंदबाजी करेगा और गेंदबाजी करेगा तो निशंका को परेशान कर सकता है। यानी अगर आप लोग आज अपनी फैंटेसी टीम में एस्टन एगार को शामिल करेंगे और आप चाहते हैं एस्टन एगार विकेट चटकाए तो वो किस बल्लेबाज का विकेट चटका सकता है ये आपके सामने है। तो इसी बात को ध्यान में रखते अपना फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाइए। इसके बाद दोस्तों मैं गुणातिलका की बात करूं, बल्लेबाज तो ये लेफ्ट हैंड है, लेकिन दोस्तों इसकी कमजोरी लेग स्पिन गेंदबाजी है। फिलहाल मेरे पास कोई डाटा नहीं है दिखाने को, लेकिन दोस्तों मैंने इसको डोमेस्टिक टी ट्वेंटी लीग में काफी फॉलो किया, जहां पे लेग स्पिन गेंदबाज अक्सर इस बल्लेबाज को परेशान करते हैं। मतलब दोस्तों मैं आपको यह समझा रहा हूं कि भाई एडम ज़ैम्पा जब गेंदबाजी करता है और ये बल्लेबाजी करेगा तो इसको एडम ज़ैम्पा फंसा सकता है। यानी दोस्तों फिलहाल अभी तक तो इसको अच्छा स्टार्ट नहीं मिला, लेकिन अगर अच्छा स्टार्ट मिल भी जाएगा तो उसके बाद एडम ज़ैम्पा आगे चल के इसको परेशान करने वाला है। तो दोस्तों ये दो बातें होंगी दो खिलाड़ियों के बारे में। अब इनका रियलिटी चेक करेंगे। मेरे पास श्रीलंका टीम के बल्लेबाज हैं, मेरे पास ऑस्ट्रेलिया टीम के गेंदबाज हैं। अगर दोस्तों निशंका की हम लोग बात करें तो आप पाएंगे निशंका ने पैट कमिंस के सामने 25 रन किया, 19 में एक बार ही आउट हुआ। स्टोनिस ने दोस्तों इनको एक बार ही आउट किया, यानी निशंका ने फिलहाल धीमी बल्लेबाजी की है किनके सामने, ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों के सामने। इसके बाद दोस्तों आपका गुणतिलका मेरे पास है और गुणतिलका ने दोस्तों फिलहाल टी ट्वेंटी फॉर्मेट में एडम ज़ैम्पा का सामना नहीं किया, यानी दोस्तों पहली बार एडम ज़ैम्पा टी ट्वेंटी फॉर्मेट में गुणतिलका को गेंदबाजी करेंगे। लेकिन जैसा कि मैंने आपको समझाया भाई इसको लेग स्पिन गेंदबाज से दिक्कत है, अब जब सामना होगा तो दोस्तों इसको परेशान कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों पहले हेजलवुड आते हैं और हेजलवुड ने इसी बल्लेबाज को छह बॉल में दो बारी चलता कर दिया। और आप लोग जानते हैं हेजलवुड एक बार फिर पावर प्ले में नई गेंद के साथ गेंदबाजी करेगा। अगर दोस्तों आपने हेजलवुड को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल किया तो श्रीलंका टीम के कौन से बल्लेबाज को टीम में नहीं रखना अब आपके समझ आ चुका है। इसके बाद दोस्तों आपका अविष्का फर्नांडो आएगा। मैं पहले दिन से आपको कहना भाई अविष्का फर्नांडो जब भी मैच खेलेगा किसी ऐसी टीम के पास जिसके सामने दोस्तों लेग, जिसके पास लेग स्पिन गेंदबाज है या जिसके पास तेज गेंदबाज है, तो मैं अविष्का फर्नांडो को अपनी फैंटेसी टीम में कंसिडर नहीं करूंगा।
स्पेशली तब जब ये मध्यक्रम में बल्लेबाजी करता है। अब दोस्तों ऑस्ट्रेलिया टीम के पास एडम ज़ैम्पा है, तेज गेंदबाज के रूप में उसके पास पैट कमिंस है, यानी दो ऐसे गेंदबाज जो इस बल्लेबाज को परेशान कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अपनी टीम के अगर आप स्टार्क वगैरह को गेंदबाजी दोगे, अगर एस्टन एगार को भी गेंदबाजी दोगे, वो भी इस बल्लेबाज को परेशान करेगा और इसलिए मैं अविष्का फर्नांडो को अपनी फैंटेसी टीम में कंसिडर नहीं करूंगा। अब दोस्तों आप आइए चरित्र असलंका पे। चरित्र असलंका रिसेंट टाइम में दोस्तों लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने परेशान रहा, उनतीस बॉल में तीन बार ही आउट हुआ। दोस्तों आपने अभी तक श्रीलंका टीम के चार बल्लेबाजों को देखा, चारों के चारों बल्लेबाज लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने स्ट्रगल करते हैं। इसका मतलब साफ है कि एडम ज़ैम्पा के विकेट चटकाने के जो चांस है काफी ज्यादा है। लेकिन दोस्तों इससे यह बात साबित नहीं होती कि 101% भाई एडम ज़ैम्पा आज विकेट चटकाएगा। इससे यह बात साबित होती है कि एडम ज़ैम्पा के विकेट चटकाने के चांस तो हैं, क्यों विकेट चटकाने के चांस है वो आपको पता है। जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं श्रृंखला के दूसरे टी मैच में Adam Zampa as expected wicket नहीं चटका पाया। तो दोस्तों यही है cricket का गेम। लेकिन एक बात कंफर्म है कि एडम ज़ैम्पा के सामने श्रीलंका के जो बल्लेबाज हैं ज्यादा रन नहीं बटोर पाएंगे, यानी कि एडम ज़ैम्पा एक बार फिर इकोनॉमिकल गेंदबाजी करने वाला है। अगर दोस्तों हम रियलिटी चेक की बात करें, आपका अविष्का फर्नांडो जब तेज गेंदबाज आ गया, पैट कमिंस तेरह बॉल में दो बार निकल लिया, एडम ज़ैम्पा की तेरह में तेरह किया, एक बार आउट हो गया, हेजलवुड की पांच बॉल में पांच रन किया, एक बार निकल गया, यानी अविष्का फर्नांडो के परफॉर्मेंस करने के चांस कम पाए जा रहे हैं। इसके बाद दोस्तों अगर आप चरित्र असलंका की बात करेंगे तो चरित्र असलंका को एडम ज़ैम्पा के सामने देखिए आठ गेंदे खेला है, पांच रन बना पाया और एडम ज़ैम्पा ने इसको दो बार ही आउट कर दिया। पैट कमिंस ने दोस्तों इसके सामने चौदह गेंदे की, चौदह बॉल में सिर्फ बारह रन कर पाए और एक बार ही आउट हो गया। यानी दोस्तों आपको समझ आ रहा है कि इस टी मैच में कौन कौन से ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाज कौन कौन से श्रीलंका बल्लेबाजों को परेशान करेंगे। और दोस्तों मैं नहीं समझता इतना इंफॉर्मेशन मिल जाने के बाद आप लोग अपना खुद से बेहतर फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना grand league small league win ना कर पाए। लेकिन दोस्तों एक बात की जरूर आपको रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको आज हमारी ये वीडियो पसंद आए तो यार आप सब लोग दिल खोल के वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्त भी खुद से अपने एक बेहतर फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना ना सिर्फ ग्रैंड लीग बल्कि स्मॉल लीग विन कर पाए। फिलहाल दोस्तों अभी वीडियो खत्म नहीं हुआ और वीडियो का पूरा देखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वीडियो में जो सारी इंफॉर्मेशन दी जाएगी उस सारी इंफॉर्मेशन को मिक्स करके आप अपना एक अच्छा फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना पाएंगे। अब दोस्तों बल्लेबाजी पे आगे दिनेश चांडीमल, चांडीमल के सामने ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों को गेंदबाजी दोगे तो फिर दोस्तों परेशान होगा। अगर एस्टन एगार को खिला लिया परफॉर्मेंस करने के चांस कम हो जाएंगे। साथ ही साथ लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने तो धीमी बल्लेबाजी है। इसके बाद आपका शनाका है, शनाका के सामने दोस्तों अगर आप तेज गेंदबाजों को गेंदबाजी दोगे, ऐसे गेंदबाज जिसके पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा पेस है तो परेशान हो जाएगा। साथ ही साथ भाई आप लेग स्पिन गेंदबाजों को भी इसके सामने गेंदबाजी करा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इनकी टीम के पास वनिंदु हसरंगा है, वनिंदु हसरंगा का मैंने आपको समझा रखा है, वो भी लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने परेशान रहता है। अब दोस्तों रियलिटी चेक करेंगे, चंडीमल को मैक्सवेल ने चौदह बॉल में सत्रह करने दिया, एक बार ही आउट किया। चंडीमल को एडम ज़ैम्पा के सामने देख लो सत्ताईस बॉल में बीस कर पाया, एक बार आउट हो रहा है, यानी कि चंडीमल एडम ज़ैम्पा के सामने धीमी बल्लेबाजी करते हुए पकड़ा गया।
इसके बाद आपका शनाका एडम ज़ैम्पा के सामने, शनाका दोस्तों 20 बॉल में दो बार आउट हो गया एडम ज़ैम्पा के सामने। यानी दोस्तों अगर श्रीलंका की टीम की बैटिंग कोलैप्स करता है और शनाका को ऐसे टाइम पे बल्लेबाज से मिल जाए, गेम के जिस फेज में एडम ज़ैम्पा गेंदबाजी कर रहा हो तो एडम ज़ैम्पा भी शनाका को परेशान करेगा। पैट कमिंस के चौदह में चौदह किया, एक बार आउट हो गया। केन रिचर्डसन के सामने अच्छी बल्लेबाजी है, लेकिन फिर आपका हेजलवुड ने इसको थाम दिया। तो दोस्तों आपको मैंने बता दिया भाई इस टी ट्वेंटी मैच में मुझे तो ऐसा लगता है कि एक बार फिर ऑस्ट्रेलिया टीम श्रीलंका टीम को हरा देगा और इसलिए आप श्रीलंका टीम के फेवर में टीम कॉम्बिनेशन ना बनाते हुए ऑस्ट्रेलिया टीम के फेवर में अपना टीम कॉम्बिनेशन बनाने के बारे में सोचें। अब दोस्तों आपको अभी तक तो यह पता चला कि भाई कौन से खिलाड़ी को कौन सा गेंदबाज परेशान करेगा या फिर कौन से गेंदबाज को कौन सा बल्लेबाज परेशान करेगा, लेकिन क्या आप लोग जानते हैं श्रृंखला का तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला एक दूसरे वेन्यू में खेला जाएगा। पहले सिडनी में था, अब Canberra में यह मुकाबला खेला जाएगा, तो वहां का विकेट कैसा रोल प्ले करेगा ये मैं आपको समझाऊंगा। दोस्तों सिडनी के कंपेयर में जो Canberra का पिच है वो ज्यादा अच्छा बिहेव कर सकता है बल्लेबाजों के फेवर में। यानी दोस्तों अगर आप लोग आज अपने फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन में ऑस्ट्रेलिया टीम के बल्लेबाजों को कप्तान वाइस कप्तान बनाना चाहते हैं तो ये वो टी ट्वेंटी मुकाबला है जिसमें आप ऐसा काम कर सकते हैं, क्योंकि इस मैदान में खेले गए पिछले पांच बिग बैश लीग के टी ट्वेंटी मैचेस में बल्लेबाजों ने गेंदबाजों के कंपेयर में कहीं ज्यादा आपको फैंटेसी पॉइंट दिलाए और इसलिए मैं कह रहा हूं इसी टी ट्वेंटी मैच में स्पेशली ऑस्ट्रेलिया टीम के बल्लेबाजों को अगर आप लोग चाहें ऑस्ट्रेलिया टीम के बल्लेबाजों को कप्तान वाइस कप्तान कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं मैंने बता दिया, बिग बैश लीग के पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच में बल्लेबाजों ने गेंदबाजों के कंपेयर में आपको ज्यादा फैंटेसी पॉइंट दिए। रही बात दोस्तों टॉस की, तो टीम टॉस जीत के पहले गेंदबाजी का ही फैसला करेगा। फिलहाल श्रीलंका की टीम ने श्रृंखला में दो बार टॉस जीता और दोनों बार गेंदबाजी करने का फैसला किया। श्रृंखला के तीसरे टी ट्वेंटी मैच में भी जो टीम टॉस जीतेगा वही पहले गेंदबाजी करने का फैसला करेगा, क्योंकि उस टीम के मैच जीतने के जो चांस है थोड़े से इंक्रीज होते हैं। इसका यह मतलब नहीं गेंदबाजी पहले करोगे तो आप कंफर्म मैच जीत जाओगे, उसके लिए भी आपको अच्छा खेलना पड़ेगा। अब दोस्तों बात करते हैं इस मैदान में गेंदबाजों ने किस तरह की परफॉर्मेंस की। दोस्तों बिग बैश लीग में जो टी ट्वेंटी मैचेस यहां खेले गए उनमें जो गेंदबाज हैं स्पिन, उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया, तेज गेंदबाज भी ज्यादा गेंदबाजी अच्छी नहीं कर पाए, यानी बल्लेबाजों के फेवर में यहाँ का विकेट रहता है। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको एक चीज यहाँ पे क्लियर करना चाहूंगा जो शायद आपको यहाँ से दिखाई ना दे, लेकिन अब मैं आपको समझाऊंगा। देखो ये विकेट है और दोस्तों स्क्वायर बाउंड्रीज की बात करें, यानी कि ये बाउंड्री यहां से यहां की जो बाउंड्री है इसका डिस्टेंस होगा साठ से चौसठ मीटर। ये बाउंड्रीज काफी छोटी होंगी, लेकिन दोस्तों यहां से अगर मैं सामने की बात करूं तो सामने की बाउंड्री काफी बड़ी है, सामने की बाउंड्री लगभग पिचहत्तर मीटर के आसपास होगा। यानी दोस्तों इसी टी ट्वेंटी मैच में आप ऐसे बल्लेबाजों को भी अपनी फैंटेसी टीम में कंसिडर कर सकते हैं जो दोस्तों स्क्वायर ऑफ द विकेट काफी शॉर्ट खेलते हो, चाहे तो वो लेग साइड में हो चाहे दोस्तों वो ऑफ साइड में हो। जो बल्लेबाज सामने के साइड दोस्तों शॉट खेलेंगे उनके थोड़े से रन बनाने के जो चांस है कम हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं मैंने आपको समझा दिया। अब दोस्तों हम बात करेंगे मेरे फाइनल टीम कॉम्बिनेशन के बारे में, लेकिन वही चीज एक बार फिर मैं रिपीट करूंगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करने से आपको फायदा ये होगा जैसे हमारा कोई नया इंफॉर्मेटिव वीडियो आएगा आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा, आपको पता चलेगा आपके भाई ने वीडियो आपके लिए बनाया है, यानी कि आपका भाई ने आपको इंफॉर्मेशन दिया है। इंफॉर्मेशन आपको मिला तो दोस्तों इसका मतलब यह है कि आप लोग वीडियो देख के खुद से अपने एक अच्छा फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना पाएंगे, इसलिए मैं आपको नोटिफिकेशन प्रेस करने के लिए बोलता हूं।
फिलहाल दोस्तों मेरे कॉम्बिनेशन की बात करें, जैसा कि मैंने आपको समझाया वैसे ही मैंने कॉम्बिनेशन बनाया। मुझे लगता है ऑस्ट्रेलिया टीम ये मैच जीतेगा, तो मैंने सात चार के फेवर में टीम कॉम्बिनेशन ऑस्ट्रेलिया के साइड बनाया है। जहां पे दोस्तों अगर मैं बात करूं बल्लेबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से, तो मैंने कप्तान फिंच को रखा है, इंग्लिश है, स्टोनिस और मैकमेट है, यानी दोस्तों ये चार बल्लेबाज मेरी फैंटेसी टीम में रहेंगे। यहां से वाइस कप्तान दोस्तों मैंने बैन को बनाया है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको समझाया ये एक ऐसा वेन्यू है जहां पे बल्लेबाज भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। और दोस्तों ऑस्ट्रेलिया टीम में देखिए अगर मैंने असरंगा को कप्तान बनाया तो मैं फिंच को वाइस कप्तान नहीं बना सकता। अगर इसे टी ट्वेंटी मैच में ग्रैंड लीग में आप रिस्क लेना चाहें तो असरंगा को अपनी फैंटेसी टीम का कप्तान ना बनाते हुए बैन को अपना कप्तान बना सकते हैं, एडम ज़ैम्पा को वाइस कप्तान भी आप बना सकते हैं, क्योंकि दोनों ही खिलाड़ियों के परफॉर्मेंस करने के चांस हैं। फिलहाल दोस्तों अगर आप श्रीलंका टीम को देखें तो मैंने इनकी टीम के चार ही बल्लेबाजों को, माफ कीजिए चार खिलाड़ियों को शामिल किया, जिनमें करुणा रत्ने मेरे पास रहेंगे, वनिंदु हसरंगा रहेंगे, निशंका मेरे पास रहेंगे और गेंदबाजी में चमीरा मेरे पास रहेंगे। इन चारों के अलावा दोस्तों पांचवें किसी खिलाड़ी में श्रीलंका टीम से मुझे कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन अगर आपको लगता है इन चारों के अलावा श्रीलंका टीम का कोई पांचवा खिलाड़ी परफॉर्मेंस कर सकता है तो अपनी मर्जी से आप लोग चेंजेस कर सकते हैं। मैं आपको ये नहीं कह रहा भाई सेम टीम कॉपी कर लो तो हंड्रेड परसेंट विन करोगे। दोस्तों मेरा काम था आपको इंफॉर्मेशन देना, मैंने आपको इंफॉर्मेशन दिया, अब आप पे डिपेंड करता है कि आप उस इंफॉर्मेशन को कितने अच्छे से अप्लाई कर पाते हैं। गेंदबाजी में दोस्तों ऑस्ट्रेलिया टीम के तेज गेंदबाज हेजलवुड, पैट कमिंस, एडम ज़ैम्पा को रखा है। यहां दोस्तों आप एक काम और कर सकते हैं, यहां से किसी भी एक गेंदबाज को हटाते हुए मैक्सवेल को अपनी फैंटेसी टीम में ला सकते हैं। लेकिन दोस्तों ध्यान दीजिए, अगर आप लोगों ने फिंच और मैक्सवेल दोनों को अपनी फैंटेसी टीम में रखा तो फिर वनिंदु हसरंगा को अपनी फैंटेसी टीम का कप्तान मत बनाइएगा, फिर दोस्तों आपको दूसरे कप्तान वाइस कप्तान के खिलाड़ियों की ओर जाना पड़ेगा। फिलहाल दोस्तों ऑस्ट्रेलिया टीम में गेंदबाजी में हेजलवुड और एडम ज़ैम्पा काफी अच्छे विकल्प आपके पास रहेंगे। बल्लेबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो मुझे बैन और इंग्लिश ये दो ऐसे बल्लेबाज लगते हैं जो अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो मैंने आपको चार खिलाड़ी बताए ऑस्ट्रेलिया टीम से जिनको आप बारी बारी अपनी ग्रैंड लीग की फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान रोटेट कर सकते हैं। श्रीलंका टीम में ऐसा एक ही खिलाड़ी वनिंदु हसरंगा जिसको आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हैं। बस दोस्तों फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं आप सबको वीडियो पसंद आया, आप सबने वीडियो को लाइक किया, ढेर सारा प्यार दिया होगा। तो फिर दोस्तों आप सबके साथ मुलाकात होगी एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ।